ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। कोरोना का दौर जारी है, पॉजिटिव मरीजों की बढ़ती तादाद, साथ में मौतों की बढ़ती तादाद। जैसा कि सभी जानते हैं कि ज़िलाधिकारी और सेहत ज़िला महकमा ने कल तमाम जमात वालों को, तमाम तंजीमों को, तमाम मंडलों को बुलाकर एक मशवरा किया और उनसे पूछा कि जिस तरह से अंजुमन इस्लाम में एक समाज विशेष अपने जो मर रहे हैं कोविड से उनके खिदमात अंजाम दे रहे, तो बाकी दिगर जमातें क्यों नहीं कर रहे। तो इसी के मद्देनज़र हम हमारे साथ एक शख्स मौजूद हैं जो समाजी खिदमात अंजाम दे रहे हैं, PRITHVI SINGH उनका नाम है। तो इन्होंने लॉकडाउन के दरमियान भी कई सारी खिदमात अंजाम दिए और साथ में अब जो है वो और आगे पेश पेश बढ़ते हुए पीपीई किट का भी इंतज़ाम कर रहे हैं। साथ में जो लोग जिनका इंतकाल होने के बाद शमशान तक नहीं ले जा पा रहे, ऐसे भी लाशों को, ऐसी मैयतों को वो जो है उनके आखिरी अंतिम संस्कार को भी अंजाम देते रहे। हमारे साथ मौजूद हैं सबसे पहले PRITHVI SINGH साहब, हमारे चैनल पर आपका खैर मकदम इस्तकबाल। ये जो आप खिदमात अंजाम दे रहे हैं, वैसे तो आप लॉकडाउन से हमने देखा कि इससे पहले भी हम आपके पास आए थे, तो ये जो जज्बा आपके अंदर आया कि जहाँ पर लोग डर रहे हैं कोविड की वजह से जहाँ पर जाने, लेकिन आप जो है इस तरह से लाशों को उनको अंतिम संस्कार करना और फिर जो है पीपी किट वगैरह देना, ये काम जो अंजाम दे रहे हैं, इसके बारे में बताइए कि कैसे।
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल को धन्यवाद कहना चाहूँगा कि आपने आज मेरा यहाँ पे आके इंटरव्यू ले रहे हैं, जो मान दे रहे हैं मुझे, उसके लिए मैं आपको तहे दिल से शुक्रिया बोलता हूँ। जकाती साहब, आपने अभी पूछा मुझे कि कोविड 19 से आपने ये कोरोना वायरस वायरस जब से फैला है तब से आपने काम करना शुरू किया है, तो ये कब से किया और कैसे किया, कैसे शुरुआत हुई? मैं थोड़ा सा पीछे जाके, थोड़ा सा पीछे से मैं आपको बताना चाहूँगा पीपी किट के ऊपर, फिर मैं बाद में आता हूँ। क्योंकि जैसे कि पहली बात तो लॉकडाउन हुआ तेरह मार्च, बाईस मार्च के बाद में लॉकडाउन हो गया, तो जैसे सबके कारोबार बंद हो गए, वैसे बिजनेसेस बंद हो गए, वैसे मेरा भी कारोबार बिजनेस वगैरह सब कुछ लॉकडाउन की वजह से बंद हो गया, क्योंकि कर्फ्यू लगा हुआ था। हम लोग कुछ अपनी दुकानें वगैरह वगैरह कुछ नहीं खोल सकते थे, अपने ना फैक्ट्री को जा सकते थे, ना कुछ कर सकते थे। तो ऐसे घर पे बैठे बैठे एक बार मेरी वाइफ के घर की तरफ से एक फ़ोन आया ऐसे ऐसे कि आपके घर में भी तो काम करने वाले लोग हैं और जैसे कोविड नाइन्टीन फैला हुआ है वाया कोरोना वायरस जो ऐसी बीमारी है जो छूने से भी फैलती है तो आप थोड़े दिनों के लिए अपने जो घर पे काम करने के लिए आते हैं उनको छुट्टी दे दो। तो मेरी बीबी ने मेरे से रात को बात करते हुए बताया कि ऐसे ऐसे बात है, ऐसे ऐसे रिश्तेदारों के फ़ोन आ रहे हैं कि जो भी घर पे काम करते हैं उनके लिए आप थोड़े दिन के लिए उनको ब्रेक दे दो। तो मैंने बोला कि उनका जो काम है, उनका जो तनख्वाह का ज़रिया है वो तो हम है। अगर हम उनको काम से निकाल देंगे, उनको छुट्टी दे देंगे डरते हुए कोरोना से, कि तो उनका घर कैसे चलेगा। हालांकि उनको ऑलरेडी जहाँ जहाँ पर मेरे घर पे जो काम करते थे वो दूसरे भी जो घरों पे काम करते थे वो ऑलरेडी उन लोगों को निकाल चुके थे, सिर्फ मेरा ही घर बाकी था। तो मैंने मेरी बीवी से सलाह मशवरा करते हुए मैंने बोला उनका कमाई का ज़रिया ये है, वो खाएंगे कहाँ से। तो उनकी वो जो मैं जो पेमेंट देता था उनका जो घर का किराया वगैरह उसी में चला जाता था, खाने के लिए कुछ नहीं बचता था। तो मेरे दिमाग में आया ऐसे ऐसे कि हम लोग क्यों ना उनके लिए कुछ हेल्प करें, हम एक फूड पैकेट बना के उनको दे, जैसे कि रेशन किट वगैरह डाल के। हम लोगों ने शुरुआत छः किट से की थी क्योंकि मेरे घर में काम करने वाले छः लोग हैं। तो हमने एक छः किट बनने के जैसा उतना राशन लेके आके हमने उनको पहले दिया। वो देने के बाद में उन्होंने अपने एरिया मोहल्ले में जाके जो उनके जो दोस्त हैं, गरीब लोग हैं, उनको उन्होंने बोला कि हमारे साहब ने तो हमको ये दिया है और हमारा तो गुजारा चल रहा है। तो फिर वो लोग भी आने लगे मेरे दरवाजे पर। तो ऐसे तादाद बढ़ते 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 बहुत बढ़ने लगी। फिर हम लोगों ने इसका क्या किया कि हर एरिया में थोड़ा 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 हम लोग बांटेंगे जो ज़रूरतमंद है। तो आपको जकाती साहब आपको याद होगा, आपने मेरा इंटरव्यू किया था, उसमें मैंने नंबर भी दिया था। आपके चैनल की तरफ से मेरे को बहुत से फ़ोन भी आए और फ़ोन नंबर जब मैंने दिया था तो आपके काफ़ी मुझे अनगुल साइड से फ़ोन आए मेरे को काफ़ी ज़्यादा, जो आपके तबके के मुसलमान लोग जो है, मेमोडेंस जो है, उनके तरफ से भी आए, हिंदू लोगों की तरफ से भी आए, क्रिश्चियन लोगों के तरफ से भी आए। तो हम लोग क्या, उसके लिए हम लोगों ने क्या किया कि हम एपीएमसी में जाके हमारे एक फ्रेंड का दोस्त दोस्त है भुजंग नवर बोल के, उसको हमने होलसेल में हम लोगों ने रेशन ले लिया। एक सात आठ लाख रुपए तक का हम लोगों ने रेशन परचेस करके एक ट्रक डेढ़ ट्रक ऐसे रेशन बुलवा के, यहाँ पे मेरा बाजू में ही एक छोटा सा गोडाउन है, उधर हमने वो पैकेट्स तैयार करने के लिए एक चार लोगों को काम पे लगाया था, ताकि उनको उस लॉकडाउन में भी रोज़गार मिले। फिर वो काम को अंजाम देते हुए हम लोगों ने बांटने का काम शुरू हुआ। फिर जहाँ जहाँ पे नीडी लोग थे, ज़रूरतमंद लोग थे, उनको ये फूड पैकेट्स जाने लगे। साथ साथ में हम लोग जो पुलिस डिपार्टमेंट था, अभी हमारे पास वो एरिया में जाने के लिए पास भी नहीं था हमारे पास, तो हमारा एरिया कैंप पुलिस स्टेशन में मैंने सीपीआई साहब से बात की, संतोष कुमार जी हैं उधर, बहुत अच्छे पुलिस डिपार्टमेंट के ऑफिसर हैं। उन्होंने बोला आप ऐसे बार बार जा रहे हो और किसी एरिया में, उन्होंने हमको एक दो पास इशू किए मेरे को और मेरे बेटे के लिए कि कहीं पर भी आप जा रहे हो या अच्छा काम है, सोशल वर्क कर रहे हैं, तो आप ये पास लीजिए और आप अपना काम को अंजाम देते रहिए। तो मेरे को और मेरे बेटे को पास मिला। उसके बाद में हम लोगों ने पुलिसों की भी साथ साथ में सेवा की। जब हम लोग रेशन किट बांटने को जाते थे तब उनके लिए, पुलिसों के लिए फल फ्रूट, और उस टाइम पे गर्मी बहुत थी, मार्च का महीना था, मई का महीना है। जकाती साहब आपको तो पता है बहुत गर्मी होती है बेलगाम में, इस बार तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी थी। तो उस टाइम पे बेचारे हमारे पुलिस डिपार्टमेंट ऐसे रस्तों पे बैठे हुए थे और उनका बैरिकेडिंग चलता था और कुर्सियाँ वगैरह लगा के बैठे हुए थे। तो उनको मैं जाके कभी बनानास, एप्पल और छाछ, जैसे वो आदित्य मिल्क का, यही दो तीन ज़रूरी दुकानें शुरू थी। आपको पता है लॉकडाउन में या तो एक तो दवाई की दुकान थी और एक दूध वगैरह की, लस्सी वगैरह की, ये जो आदित्य मिल्क वगैरह आता है वही चालू थे, और बाकी फ्रूट्स वगैरह की ज़रूरी चीज़ें, तो वही फ्रूट्स हम लोग रात को लाते थे और एक ही बार बॉक्स में हम लोग जो ला के फ्रिज में रख के वो पुलिसों को भी बांटते थे। और अपना जो गरीब लोग हैं जहाँ पे दस किट, बीस किट, तीस किट, ऐसे जहाँ से भी फ़ोन आता था, जो भी एरिया से फ़ोन आता था वो एरिया में मैं बांटता था। ज़्यादा से ज़्यादा मैंने अपने एरिया में किया है, विनायक नगर में, विजय नगर में, हिंडलगा में, वहाँ तक मैंने बहुत लोगों को किया है। उसके बाद में ज़रूरतमंद, क्योंकि इस तरफ ज़्यादा है, यहाँ पे जो है रिक्शा ड्राइवर्स है, प्लस गौंडी, सेंटरिंग, ये जो काम करते हैं ये लोग ज़्यादा है। तो ये लोग तीन महीने से घर में बैठे हुए हैं, इनका कोई भी दूसरा कमाई का ज़रिया नहीं था, तो ये इनको ही पहले ज़्यादा मैंने इस तरफ के एरिया में बांटा। तो कुछ मुझे कठिनाई भी आई, वो खैर जो आई आई वो बाद में देखेंगे, भगवान है, भगवान है और इंसानियत है, इंसानियत ही सबसे बड़ा धर्म है। तो जो भी है भगवान ने वो कठिनाइयों को दूर किया और हटा दिया। और मैंने बांटना छोड़ा नहीं, काम करना छोड़ा नहीं, सोशल वर्क करना छोड़ा नहीं, मैं करता ही रहा। और हालांकि ज़्यादा करने का शुरू हो गया हमारे तरफ से। तो फिर मेरे साथ थोड़े थोड़े मेरे वॉलंटियर्स दोस्त जैसे जुड़ते गए। अभी जैसे कि हिंदू के भी दोस्त है मेरे, मुस्लिम के भी दोस्त है, क्रिश्चियन भी दोस्त है, कोई जात भेदभाव हमने नहीं देखा, ना कोई हमने ये हिंदू है, ये कन्नड़ है या क्रिश्चियन है या मुस्लिम है, हमने कोई जात पात नहीं देखा। जात पात धर्म ये कुछ नहीं देखा, इंसानियत ही सबसे बड़ा धर्म है, ये देखा हमने। आज सबसे बड़ी ज़रूरत जो है, ज़रूरतमंद को खाना पहुंचाना, उनको रेशन पहुंचाना, ये ज़रूरत थी। तो उस टाइम पर हम लोगों ने ये काम किया। अभी मैं आता हूँ पीपी किट पर। आपने सवाल किया कि ये पीपी किट बांटने का आपके जहन में कैसे आया ये सब बातें। मैं आपको एक नाम बताना चाहूँगा, एक्चुअली नाम बताना नहीं चाहिए, लेकिन मैं आपके लिए मैं बताऊँगा नाम हो। मेरा फ्रेंड एक ज्योतिबा गौली जो रहता है इधर, उसकी माताजी का इंतकाल हो गया, देहांत हो गया। तो वो एक बहुत दुखद घटना थी। वो बेचारा अपनी माँ को लेके सिविल हॉस्पिटल से, पहले तो सबसे बड़ी बात है ये जो कोरोना वा-, वायरस है, कोविड नाइन्टीन जिसको बोलते हैं हम लोग, एक तो अपने जो माँ बाप है अपने बच्चों को शिक्षा शुरू से जितनी स-, उनकी मतलब कि पढ़ाई लिखाई, उनके खाने पीने पर जो खर्चा करते हैं, एक आस से करते हैं, एक आशा रहती है कि मेरा बच्चा मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा। तो ये जो आशा थी उनकी, मतलब कि वो पूरी भी नहीं हो पा रही है आजकल थोड़े से लोगों की, क्योंकि ये जो कोरोना वायरस, वायरस चल रहा है, ये वायरस इतना खतरनाक है कि आप बोलते हैं कि दो फुट या तीन फुट से भी ये लग सकता है। तो उसकी जो माताजी थी वो बीमार हुई, पहले उसका टेस्ट किया गया, उसका टेस्ट पॉजिटिव आया, फिर उसको सिविल हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। चार पाँच दिन वो कुछ रहे और उन्होंने उनका इंतकाल हो गया। ये बड़ी सबसे बड़ी दुखद घटना मैंने देखी। और बाकी फिर ए जी मुड़वादी मठ साहब भी जो एडवोकेट है बड़े, वो मेरे वकील हैं थे, और उनके पास ही जो भी मेरे कानूनी में जो भी सलाह लेता था उन्हीं के पास लेता था। तो उनके फ्यूनरल को भी मैं गया था, तो मुझे परमिशन नहीं था बाहर मिलने का भी। तो ऐसे ही एक घटना उसके साथ घटी। उसने मुझे फ़ोन किया, पृथ्वी अन्ना मैं बहुत परेशान हूँ, मैं, मैं अपनी माँ का मुंह नहीं देख सकता आखिरी वक्त पे। मैंने बोला क्यों, क्या बात है, इस चीज़ के लिए आपकी माँ का मुंह क्यों नहीं देख सकते आप? नहीं, मेरे पास आज इतने पैसे भी नहीं है कि मैं पीपी किट खरीद पाऊँ। आजकल मार्केट में बहुत से पीपी किट है जो हज़ार रुपए से लेके शुरू होते हैं, पंद्रह हज़ार रुपये तक, ढाई हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, वो अपने अपने क्वालिटीज़ के ऊपर रेट्स है। तो उसने बोला कि मेरे पास उतने पैसे नहीं हैं, क्योंकि मैं पहले ही, मेरा तो काम बंद है और ऊपर से मैं अपनी माँ का भी मुंह नहीं देख पा रहा हूँ। मैंने उसको बोला तुम उधर ही रुको जहाँ पे रुके हो, सदाशिव नगर शमशान घाट में। मैं जाके दो परचेस करके लाया वेलनेस फॉर एवर में से पीपी किट परचेस करके उसको भी पहनाया और मैंने भी पहना उस, क्योंकि कारपोरेशन से दो ही लोगों को अलाउड है अंदर जाना। तो मैं लेके गया उसको, हम लोगों ने दूर ठहर के उसका विधि पूर्वक उसका जो भी हिंदू धर्म में जो होता है, जो भी आखिर रिचुअल्स होते हैं, वो मैंने बोला आप पढ़ो, आप आपके जो भी ये है आप पूरे करो, पूजा करो उनकी, आखिरी उनका सफ़र है, आप उनका मुंह देखो और उनको अच्छे से विदा करो इस दुनिया से, ताकि उनके स्वर्ग में जाके उनके आत्मा को शांति मिले और तुमको भी शांति मिले कि तुमने आखिरी वक्त पर अपनी माँ का मुंह देखा। तो ये एक मेरे साथ घटना घटने के बाद में हम लोगों ने मेरे फ्रेंड्स के साथ, मेरे जो कोरोना वायरस टीम थी उसके साथ चर्चा करने के बाद में हम लोगों ने सोचा कि चलो अभी आजकल जो अपने माँ बाप को छोड़ के जो लोग भाग रहे हैं शमशान घाट से, जो लोग अपने माँ बाप का अंतिम चेहरा नहीं देख पा रहे, अपने भाई बहन का अंतिम चेहरा नहीं देख पा रहे, ताकि डर से, डर के क्योंकि वो कोरोना जो वायरस है वो उनको ना लग जाए, वो लोग अपनी जान का ये कर रहे हैं। और ऊपर से क्या हो रहा है, पीपी किट की भी प्रॉब्लम आ रही है। तो पीपी किट कॉरपोरेशन से प्रोवाइड किया जा रहा है, मेरा कोई कॉरपोरेशन को ब्लेम नहीं है कि कॉरपोरेशन से कुछ नहीं किया जा रहा है। हमारा जो डिपार्टमेंट है बहुत अच्छा काम कर रहा है, बहुत से केयर ले रहा है, लेकिन हमारा बेलगाम बहुत छोटा सा सिटी है और ये वायरस तूफान के जैसे फैलता जा रहा है। पहले ये हम सुनते थे तीन महीने पहले एक हुआ, दो हुआ, कहीं कोई गली में तीन हुए, कहीं गली में एक हुआ। तो स्टार्ट में हमने सुना था कैंप में एक हुआ, आज कैंप में देखा जाए तो कितनी तादाद बढ़ गई है। मैं नंबर्स नहीं लेना चाहता हूँ और किसी को बोलना भी नहीं चाहता हूँ। अभी तो उन लोगों ने डिस्क्लोज करना भी बंद कर दिया कि कौन से एरिया में कितना हो रहा है, क्या हो रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा है, ये कर रहे हैं। तो वो जब सब लिस्ट दिख रही है, निकल रही है, तो आजकल सिर्फ एक ही फिगर आता है, आज बेलगाम में 400 पॉजिटिव केसेस पाए गए। तो कुछ उसमें लोग अमीर है, कुछ लोग गरीब है, कुछ लोग मध्यम वर्ग के हैं, जिनके पास, गरीबों के पास जो पीपी किट नहीं परचेस कर सकते, या तो कारपोरेशन तक भागा दौड़ी करके लिखा पढ़ी करके वहाँ से कारपोरेशन से ले नहीं सकते पीपी किट, तब तक पहले तो देखो आदमी पहले टूट गया होता है, उसको पहले अपने जो आदमी उनका जो गया रहता है, मतलब कि जिसका देहांत हुआ रहता है, पहले तो उनका दुख बहुत रहता है उनको, तो उसमें ये जाके कागजी कार्रवाई करके पीपी किट लेके आके ये करें, डालें और अंतिम विधि करें, ये सब बहुत लंबा चौड़ा प्रोसीजर है। हमने परसों दिन सदाशिव नगर में चार डेड बॉडीज आए। हमारा प्रोग्राम दस बजे का था, दस बजे से लेकर ग्यारह बजे तक हमारा, पौने ग्यारह शायद प्रोग्राम ख़त्म हुआ। उसके बीच में चार डेड बॉडी आए। हम लोगों ने उनके रिश्तेदारों को कारपोरेशन के गेट के बाहर अपने, लेकिन कारपोरेशन की भी तो एक ये है कि उनकी भी जान बचाना है, इसलिए उनको बाहर थोड़ा दूर रुकाया गया था। तो उसमें मैंने एक थोड़े लोगों को बुलाया, आप कौन है, आइए, मैं हम लोग यहाँ पे पीपी किट प्रोवाइड कर रहे हैं और ये आप पहनिए और आपके जो भी आपके गुजर गए हैं उनके साथ आपका जाके अंतिम विधि विधान उनको देखिए और उनका सफ़र पूरा कीजिए, क्योंकि ये आखिरी ये है अपना डेस्टिनी है। जो भी ग्रेवयार्ड हो या तो आपका समझो जैसे हमारा तो मशान भूमि बोलते हैं जहाँ पे हम लोग जलाते हैं, आपका कब्रिस्तान हो जहाँ पे आपके लोगों को गड़ाते हैं, तो ऐसे क्रिश्चियन लोगों का सेमिट्री होता है जहाँ पर उनको ये दफनाते हैं। तो ऐसे जिसका भी जैस जो जो रीत है वो उस तरह से करते हैं। तो करने के बाद में मुझे ज़रा बहुत दिल को सुकून फैला मिला कि थोड़े लोगों को मैं पीपी किट वहाँ पे प्रोवाइड कर सका। अभी हम लोगों ने सदाशिव नगर मशान भूमि में हमने जो किट्स दिए हैं उसमें से सिर्फ दस बचे हैं। आपको मैं बताऊँ, आपको सुन के खुशी होगी और सुकून मिलेगा। खुशी तो ये कोई खुशी वाली बात नहीं है, सुकून मिलेगा एक दिल को कि किसी के काम आया वो किट। और जो हमने शाहपुर मशान भूमि में भी दिया है, उधर पे भी काम आ रहा है किट। तो ऐसे ये काम हम लोगों ने सोचा है और अभी भी फ्रेश स्टॉक अभी मेरे पास आज ही आया है और आके जाकर हम लोग जब तक ये हमारे से जितना हो सकेगा उतना हम करेंगे। हमारी जो वॉलंटियर्स है, हमारी जो टीम है, जो कोविड नाइन्टीन के टाइम से 28 मार्च से जो कर रही है सोशल वर्क, और वो करेंगे PRITHVI SINGH FOUNDATION की तरफ से जितना बन पाएगा, जितना हो पाएगा वो करेंगे। लेकिन मैं आपको एक आपकी भी बात बोलना चाहता हूँ, आप लोग भी जो है अपनी जान हथेली पे लेके आप कहाँ कहाँ पर जाकर जो मीडिया जा रही है, सबकी रिपोर्ट्स ले रही है, प्रशासन तक जो बातें पहुंचा रहे हैं, जकाती साहब ये भी आपका भी बहुत बड़ा, ये आपके माध्यम का, आपके मीडिया का भी बहुत बड़ा योगदान है। आप भी एक कोरोना वॉरियर्स ही है। जैसे कि हम लोगों ने जैसे पीपी किट बांटा, रेशन किट बांटा, वैसे तो हम लोग अपना जो सेवा दे रहे हैं वो तो दे ही रहे हैं, लेकिन जो आप जो दे रहे हैं वो हमारे से भी बढ़कर सेवा है और आपके जैसी सेवा हम भी नहीं दे सकते, क्योंकि आप उस चीज़ तक पहुंचते हो जहां पर हम लोग भी नहीं पहुंच सकते। ये आपकी बहुत बड़ी खूबी है और इसके लिए मैं सरे दिल से आपका ये करता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैंने सुना है, मैं थोड़ा सोशल स्टडीज़ में होशियार था, कानून, मीडिया भी एक कानून का चौथा स्तंभ माना जाता है, तो ये आप उस जगह पे खड़े होते हैं जकाती साहब, आप जो हक के लिए बात करते हैं, गरीबों की हो, अमीर कोई हो या किसी भी लोगों की जो हक की बात करते हैं, मुझे बहुत पसंद आया। आप भी बहुत बड़े कोरोना वॉरियर्स हैं और आपको भी मेरा हाथ जोड़ के नमन है। आपके ये पूरी टीम, आपकी मीडिया टीम को लिए भी नमन है और मेरे तरफ से आप लोगों को हार्दिक हार्दिक बधाई है। और मैं चाहता हूँ आप भी आगे आज जो आज आप ये काम को अंजाम दे रहे हैं, ऐसे ही काम को अंजाम देते रहें और सब गरीबों की, ज़रूरतमंदों की आवाज़ जो है आपके माध्यम की तरफ से प्रशासन को पहुंचाते रहिए। धन्यवाद। मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। मैंने जो आपको ये छोटा सा वर्णन मैंने जो अपना काम का बताया, ये मैं अभी ख़त्म करता हूँ और आपको खुशी होगी सुन के। जो भी ये काम अभी तक बंद नहीं हुआ है, दूसरा लॉट पड़ा हुआ है, आपको मैं दिखाऊंगा और आप देखिएगा। अभी नेक्स्ट हम और भी बांटेंगे, ज़रूरतमंद को बांटेंगे। अमीर लो, लोग जो ले सकते हैं प्लीज़ वो लीजिएगा। मेरी रिक्वेस्ट है उनसे कि सदाशिव नगर में मिल रहा है तो ऐसे ना कीजिएगा कि मिल रहा है तो वहाँ से ले लें, जो अफोर्ड कर सकता है प्लीज़ वो लोग ले लीजिए। और ये गरीबों के लिए है, ये गरीबों के लिए रहने दीजिए। शुक्रिया, जय हिंद।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे PRITHVI SINGH, समाजी खिदमतगार, और इनका जो है PRITHVI SINGH FOUNDATION के नाम से समाजी खिदमात को अंजाम देने वाली तंजीम है, तहरीक है। हम भी दुआ करते हैं उनके लिए कि इनका काम भी इसी तरह से जारी रहे, गरीबों के लिए, ज़रूरतमंदों के लिए जो है वो वहाँ पर पहुँच कर उनके खिदमात को अंजाम दें। जिस तरह से उन्होंने बताया कि शमशान घाट में जब वो जाते हैं तो पीपी किट की कितनी ज़रूरत पड़ती है, लोग अंदर जा नहीं पाते। हमने भी कई सारी ख़बरों को देखा है, हम भी सदाशिव नगर कब्रिस्तान के यानी कि शमशान के पास जाते हैं तो देखते हैं कि कितने बेबस और एक मजबूर शख्स रहता है और कितने एक इम्तिहान के दौर से वो गुजरता रहता है। लिहाजा हम PRITHVI SINGH को, इनके जज्बात को, इनके जज्बे को हम भी सलाम करते हैं। उन्होंने भी जो ITTEHAD NEWS के बारे में कहा, हम भी उनका शुक्रिया अदा करते हैं। लिहाजा PRITHVI SINGH FOUNDATION इसी तरह गरीबों को, नादारों को, ज़रूरतमंदों के ज़रूरतों को पूरा करते रहे और इसी तरह से खिदमात को अंजाम देते रहे। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।